हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस प्रीमियर लीग के मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा लिवरपूल वर्सेस मैन सिटी के बीच। तो गाइज ये बहुत बड़ा मैच होने वाला है। प्रीमियर लीग के दो टॉप टीम्स, दो टॉप राइवल्स एक दूसरे को फेस करने वाले हैं। अब ये जो मैच है ये लिवरपूल के होम में होगा। अब गाइज इस सीजन लिवरपूल तो प्रीमियर लीग में under new manager Arne Slot बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव परफॉर्मेंस कर रही है, लेकिन गाइस जो सिटी है उनका रिसेंट परफॉर्मेंस सरप्राइजिंगली बहुत ज़्यादा खराब हो चुका है। अगर मैं आपको टेबल दिखाऊं, लिवरपूल अभी टॉप में है, बारह मैचेस में उनके थर्टी वन पॉइंट है, ट्वेंटी फोर उन्होंने गोल स्कोर किया और एट गोल कंसीड किए हैं। तो फिलहाल अभी स्टार्टिंग में जो सबसे फेवरेट लग रहे टाइटल जीतने के गाइस वो लिवरपूल ही है। वहीं सिटी जो लगातार पिछले कई ईयर से टाइटल जीतते आ रही है, इस बार उनकी फॉर्म थोड़ी ख़राब हो गई है। इनफैक्ट गाइस अपने लास्ट छः में से वो पांच लगातार मैचेस हारे हैं और जो पिछला वाला छठा मैच था वो उन्होंने ड्रॉ खेला है। जनरली सिटी से ऐसा देखने को नहीं मिलता, लेकिन इस बार रिसेंटली बहुत ख़राब वो खेल रहे हैं, बहुत आउट ऑफ फॉर्म नजर आ रहे हैं। फिलहाल वो फोर्थ स्पॉट में है, बारह मैचेस में तेईस पॉइंट हैं, बाईस उन्होंने गोल स्कोर किया लेकिन सेवनटीन गोल कंसीड कर दिए हैं। तो कहीं ना कहीं गाइस लिवरपूल बाकी टीम से थोड़ा आगे निकल गई है, लेकिन अभी भी पूरी देर नहीं हुई है। अगर सिटी यहाँ से टर्न अराउंड करती है तो लिवरपूल को कैच कर सकते हैं। अब गाइस ये वाला जो मैच होने वाला है ये लिवरपूल के होम में होगा और जिस तरह का खराब लिवरपूल खेली और जिस तरह का सॉरी जिस तरह का खराब सिटी खेली और जिस तरह की अच्छी फॉर्म में लिवरपूल है उसे देखते हुए तो गाइस यहाँ पे फेवरेट टीम लिवरपूल ही लगेगी। लेकिन मुझे नहीं लगता सिटी और पेप जो है इतनी अच्छी इजीली गिव अप करने वाले हैं। उनको भी पता है उनकी फॉर्म खराब है तो पूरी कोशिश करेंगे यहाँ पे कमबैक करने की। इस वजह से गाइस यहाँ पे मैं किसी को फेवरेट नहीं कह रहा हूँ। वैसे आपको चाहिए तो आप ऑन पेपर लिवरपूल फेवरेट है तो आप चाहे तो लिवरपूल फेवरेट टीम ले आ सकते हो, लेकिन अभी के लिए गाइस मुझे ऐसा लगता है सिटी इस मैच में अच्छी खासी फाइट देने वाली है लिवरपूल को। तो अभी के लिए गाइस मैं स्मॉल लीग में एक बैलेंस टीम बनाने वाला हूँ, लेकिन आप चाहे तो लिवरपूल फेवर की टीम ले जा सकते हो। अब गाइस सबसे मेन चीज़, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम अपडेट होगी वो आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आए थे डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे और गाइस पहले हम स्टार्ट करते हैं लिवरपूल से। तो अभी यहाँ पे कोई क्लियर कट फेवरेट नहीं है मेरे अकॉर्डिंग। तो अगर मैं छः प्लेयर लिवरपूल के पिक करूंगा, मैं पांच सिटी के भी पिक करूंगा या वाइस वर्सा, अगर पांच लिवरपूल के लिए आऊँगा छः सिटी के लिए आऊँगा, जिससे एक बैलेंस टीम बन जाए। तो फिलहाल लिवरपूल की प्रोबेबल इलेवन पर नजर डालते हैं। कैलेहर होने वाले हैं इनके गोलकीपर, चार इनके डिफेंडर होंगे Alexander Arnold, Gomez, Van Dijk and Robertson. अब गाइस जो इनके मेन सेंटर बैक थे वैन डाइक के अलॉन्ग साइड कोनाटे, वो इंजर्ड हो गए, इस वजह से जो गोमेज खेलेंगे, जो मुझे लगता है थोड़ा सा इनका डिफेंस को वीक करते हैं, क्योंकि गोमेज जनरली उतने मौके नहीं मौके भी नहीं मिलते और उतने बेहतरीन सेंटर बैक भी नहीं है। इस वजह से गाइस मुझे ऐसा लगता है क्लीन शीट शायद यहाँ पे ना आए, यहाँ पे दोनों जगह से गोल आ सकते हैं।
तो फिलहाल मैं अभी के लिए चार में से लिवरपूल के दो ही डिफेंडर ले आ रहा हूँ, फिर भी आपको सेफ जाना है, आप तीन लिवरपूल के डिफेंडर ले आ सकते हैं बिकॉज अगर दोनों में इस मैच में किसी की क्लीन शीट आई, सिटी की खराब फॉर्म देखते हुए तो ये लग रहा है कि लिवरपूल की आ सकती है। बट राइट नाउ गाइज मैं दो तो कंफर्म ले आ रहा हूँ, लेकिन जो थर्ड डिफेंडर होगा उसमें मैं आपको चॉइस देने वाला हूँ। अभी गाइज मैं अलेक्जेंडर आर्नोल्ड और वेंडाइक शोली लूंगा। अलेक्जेंडर आर्नोल्ड इंजरी से कमबैक कर रहे हैं, one of the best centre sorry right back है पूरी लीग में, अटैकिंग वाइज इंप्रेसिव है, डिफेंसिव वर्क करते हैं, कॉर्नर फ्री किक भी बहुत अच्छी लेते हैं, इस वजह से इनको लूंगा। और वेंडाइक बताने की जरूरत नहीं है, हेडर में सॉलिड, पासेस वाइज अच्छे, डिफेंसिव वाइज अच्छे, तो इन दोनों को तो गाइज मैं गारंटीड लूंगा। रॉबर्टसन की इन दिनों थोड़ी फॉर्म खराब हुई है, अभी मैं रॉबर्टसन और एक प्लेयर है सिटी में बर्नार्डो सिल्वा, उनमें आपको चॉइस दे रहा हूँ। इस वजह से गाइस मैं फिलहाल दो तो कंफर्म डिफेंडर ले आ रहा हूँ, लेकिन जो थर्ड डिफेंडर होगा वो आपकी आपकी चॉइस होगी। फिलहाल मैं जो गोमेज को तो इग्नोर कर रहा हूँ। तो अभी के लिए गाइस मैं अलेक्जेंडर आर्नोल्ड और वेंडाइक को शोली पिक करके चल रहा हूँ। ग्राउनबर्ग और मैकलिस्टर डबल पिवट रोल में खेलेंगे, दोनों ऐसे प्लेयर है बिना गोल असिस्ट के अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। खासतौर पे ग्राउंडबर्ग बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट 25 30 35 पॉइंट बिना गोल असिस्ट के हर मैच में दे रहे हैं। तो मैं भी अगर आपको इन दोनों में कोई एक लेना है ग्राउंडबर्ग के साथ जाया जा सकता है, बट राइट नाउ मैं दोनों को इग्नोर कर रहा हूँ। एडवांस या अटैकिंग मिडफील्ड में खेलेंगे कर्टिस जोन्स, प्लेयर अच्छे हैं, रिसेंटली अच्छा किया है, बट गाइज मैं अभी के लिए इनको भी एडजस्ट नहीं कर पाया। साला लिवरपूल के मेन मैन है, टेलिसमैन है, पेनल्टी टेकर है, मस्ट पिक रहेंगे और इस मैच में जो है क्लियर कट कैप्टनसी के ऑप्शन भी होने वाले हैं, रेड हॉट फॉर्म में चल रहे हैं। बाकी गाइज मैं डियास को भी श्योरली लूंगा, ये भी बहुत बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं। और फिलहाल मैं डार्विन नूनेज के साथ भी जा रहा हूँ, रिसेंटली जितने मौके मिले इन्होंने भी बहुत अच्छा किया है। अब यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है नूनेज या डियाज में किसी एक के प्लेस में कोडी गापको को मौका मिले तो फिर गाइज मैं उनके साथ चले जाऊंगा। तो ये लिवरपूल की इलेवन थी। अभी गाइज जो मैंने यहाँ से प्लेयर पिक किया, दो डिफेंडर में कंफर्म ले गया, अलेक्जेंडर आर्नोल्ड और वेंडाइक। इसके अलावा मैं साला, डियाज और डार्विन न्यूनेज को पिक करके गया हूँ। बाकी गाइज रॉबर्टसन और एक सिटी के प्लेयर में मैंने आपको चॉइस दी है। बाकी इनकी जो पेनल्टी है वो मो साला ही लेते हैं। और अब हम बात कर लेते हैं अपोनेंट मैन सिटी की। तो एडरसन होने वाले हैं इनके गोलकीपर। अभी के लिए मैं गोलकीपर एडरसन ले रहा हूँ बिकॉज सिटी इन दिनों बहुत ज़्यादा अटैकिंग वाइज अच्छा नहीं कर रहे और लिवरपूल कॉन्टीन्यूसली अटैक पे अटैक कर रहे हैं, अपने होम में भी खेलेंगे। मुझे ऐसा लगता है ज़्यादा अटैक लिवरपूल करेगी तो सिटी हमें अच्छे खासे सेव करके दे सकती है सिटी के गोलकीपर एडरसन। तो अभी गाइज मैं गोलकीपर एडरसन ले रहा हूँ, लेकिन अगर आप कैलेहर लेते हैं लिवरपूल के गोलकीपर तो भी कोई इशू नहीं है, वो भी बहुत अच्छे शॉर्ट स्टॉपर हैं। बट राइट नाउ मैं गोलकीपर स्लाइटली प्रीफर यहाँ पे एडरसन को कर रहा हूँ। चार इनके डिफेंडर होंगे, काइल वॉकर, अकेंजी, डियास और गोडियोल। अब इनका डिफेंस रिसेंटली बहुत गोल्स लीक कर रहा है। रॉड्री के डिफेंसिव मिडफील्ड से जाने से गाइस बहुत फर्क पड़ चुका है, बिल्कुल फॉर्म में नहीं है डिफेंडर्स। बट स्टिल गाइस एक स्टैंडर्ड ऑप्शन इनके डिफेंस में है, वो है इनके लेफ्ट बैक गॉडियोल, जो अटैकिंग वाइज बहुत इंप्रेसिव है, कभी भी गोल कर सकते हैं, असिस्ट कर सकते हैं, हेडर में गोल लगा सकते हैं और गाइस डिफेंसिव वाइज और पासिस वाइज भी अच्छे हैं। इस वजह से गाइस मैं गॉडियोल को तो श्योरली लूंगा। बाकी मैं उनके अलावा तीनों डिफेंडर्स को इग्नोर कर रहा हूँ। अगर आपको उनके अलावा कोई लेना है आप डियाज अकेंजी में किसी को ले सकते हो। डियाज इंजरी से कम बैक कर रहे हैं, फुली फिट है।
अकेंजी भी अच्छे पॉइंट देते हैं। वॉकर का मैं श्योर नहीं हूँ बिकॉज रिसेंटली ये बहुत खराब खेले, आउट ऑफ फॉर्म है, तो इनके मिनट्स भी अश्योर नहीं है। तो फिलहाल गाइस मैं ग्वार्डियोल तो गारंटीड ले रहा हूँ और मैं अभी के लिए बाकी तीनों डिफेंडर्स को इग्नोर कर रहा हूँ। अब डिफेंसिव मिडफील्ड में गुंडोगन खेलेंगे क्योंकि रॉड्री और कोवाचिस दोनों अनअवेलेबल हैं, तो गुंडोगन उतना खास नहीं कर पाए जब से सिटी में आए, तो फिलहाल गाइस मैं अभी के लिए गुंडोगन को इग्नोर कर रहा हूँ। अब डिब्रायना इंजरी से रिकवर कर चुके हैं, खेलेंगे इस मैच में और मस्ट पिक रहने वाले हैं, one of the best player है सिटी के और आई थिंक इनके आने से बहुत फर्क पड़ेगा सिटी की फॉर्म में, तो डिब्रायना मैं श्योरली लूंगा। बाकी गाइस मैं फिल फोडन को भी श्योरली लूंगा, ऑल्दो रिसेंटली बहुत अच्छा नहीं कर रहे हैं, लेकिन बड़े प्लेयर हैं, बड़े मैच के प्लेयर हैं, क्लच प्लेयर हैं, कभी भी गोल असिस्ट कर सकते हैं दिन हुआ, तो मैं फोडन ले रहा हूँ और मैं हालैंड को भी ले रहा हूँ। वैसे रिसेंटली थोड़े क्रिटिसाइज हुए हैं क्योंकि उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है, फिनिशिंग में कहीं ना कहीं लैक हुआ है लास्ट दो तीन मैचेस से, बट स्टिल गाइस ये टॉप प्लेयर है। लेकिन एक चीज़ है, बड़े मैचेस में घोस्ट करते हैं तो आप बड़े रिस्क टेकर हैं तो ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, लेकिन फिलहाल गाइस मुझे ऐसा लगता है आज तो कोई चूक नहीं करने वाली सिटी, तो मैं श्योरली हालैंड के साथ भी जा रहा हूँ। अब ग्रेलिश वैसे भी मैं पिक नहीं कर पाया इनको और मैं पिक भी नहीं कर रहा था, फॉरवर्ड में ऑलरेडी मैं तीन प्लेयर ले चुका हूँ और फिलहाल थोड़े इनकंसिस्टेंट है तो मैं ग्रेलिश को इग्नोर कर रहा हूँ। अब गाइस बर्नार्डो सिल्वा जो है बड़े मैचेस में थ्राइव करते हैं, तो फिलहाल बर्नार्डो सिल्वा और वहाँ मैंने रॉबर्टसन, उन दोनों में मैंने आपको चॉइस दिया। आपको लगता है सिल्वा यहाँ पे गोल असिस्ट करेंगे उनको ले लेना, अदरवाइज आपको लगता है सिल्वा फ्लॉप होंगे और लिवरपूल क्लीन शीट रख लेगी, देन आप रॉबर्टसन के साथ चले जाना। तो बर्नार्डो सिल्वा और रॉबर्टसन वाला कॉल मैंने आप पे छोड़ा है। तो ये मैन सिटी की इलेवन थी। अभी गाइस जो मैंने यहाँ से प्लेयर पिक किया, मैं गोलकीपर एडरसन ले गया, डिफेंस से ग्वार्डियोल, इसके अलावा मैं डिब्रायना, फोडन और अर्लिंग हालैंड को पिक करके गया हूँ। बाकी जो इनकी पेनल्टी हो अर्लिंग हालैंड ही लेने वाले हैं। अब हम आ जाते हैं इस मैच की मेरी prediction में। तो या तो मैं एक टू टू ड्रॉ के साथ जा रहा हूँ या मैं एक slight two one Liverpool victory के साथ जा रहा हूँ। तो अभी ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने एडरसन लिए, एक डिफेंडर और ले गया उनके ग्वार्डियोल सिटी से, दो मैं लिवरपूल के डिफेंडर ले गया Van Dijk and Alexander Arnold. Midfield में गाइस मैंने डियास लिए लिवरपूल से, वहां मैंने डिब्राइना फोडन लिए और फॉरवर्ड में मैंने नूनेज और साला और वहां मैंने अर्लिंग हालैंड को पिक किया है। अब जो फाइनल प्लेयर का कॉल है मैंने आप पे छोड़ा है, इधर रॉबर्टसन या बर्नार्डो सिल्वा। अगर आपको लगता है बर्नार्डो सिल्वा गोल असिस्ट करेंगे उनको ले लीजिए, अगर आपको लगता है फ्लॉप होंगे City clean sorry Liverpool clean sheet रखेगी, देन आप डिफेंस में रॉबर्टसन ले सकते हैं अपना फाइनल प्लेयर। बाकी गाइज और चेंजेस में मे भी किसी को लगता है डार्विन नूनेज यहाँ पे फ्लॉप होने वाले हैं तो उनके वाले प्लेस में आप मिडफील्ड में ग्राउंडबर्ग ले सकते हो या आप तब भी रॉबर्टसन पिक कर सकते हो उनके प्लेस में, फिर आप दोनों बर्नार्डो सिल्वा और रॉबर्टसन को अफोर्ड कर सकते हो। कोई बहुत बड़ा रिस्क टेकर है, वैसे बहुत बड़ा रिस्क होगा, लेकिन स्टिल गाइस कोई लेना चाहता है, आपको लगता है हालैंड जो कि बड़े मैचेस में घोस्ट करते हैं अच्छा नहीं कर पाते हैं, तो आप चाहे तो उनको ड्रॉप करने का एक बहुत बड़ा रिस्क ले सकते हो और उनके प्लेस में भी आप वही बर्नार्डो सिल्वा या डिफेंस में रॉबर्टसन ले सकते हो। बट राइट नाउ गाइस मैं अर्लिंग हालैंड को जो श्योरली पिक करके चल रहा हूँ। कैप्टनसी मैंने साला को दिया है, क्लियर कट ऑप्शन है। वीसी अगर आपको लगता है एक हाई स्कोरिंग मैच होगा टू टू थ्री टू ऐसा टाइप का, देन आप हालैंड को दे सकते हो।
इन पर ट्रस्ट नहीं है डिब्राइना को दे सकते हो। क्लोज मैच लग रहा है, लिवरपूल विक्ट्री लग रही है। देन गाइज आप लुइस डियाज, डार्विन न्यूनेज या मे बी डिफेंस में अलेक्जेंडर आर्नोल्ड को अपना वीसी कर सकते हो। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको ज्वाइन करना है मेरे Telegram Channel से।